आप कोई प्रोडक्ट खरीदते हो किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट से, कोई भी अमेज़न, फ्लिपकार्ट या कोई भी अलग वेबसाइट है, ऑनलाइन है, तब भी तब आपने कभी वहाँ पे जो प्राइस है वो कभी मैं मतलब कभी नोटिस किया उसको, वहाँ का प्राइस कैसे होता है, double nine, triple nine, double nine, double nine ऐसा कुछ करके। आ, ये क्यों होता है, इसके पीछे रीज़न क्या है, कभी जानने की कोशिश की? शायद आप में से बहुत सारों को ये पता भी हो कि इसके पीछे रीज़न क्या होता है। ये एक साइकोलॉजिकल चीज़ होती है। मतलब कि सपोज करो आपने कोई चीज़ ली जिसकी कीमत सौ रुपये थी और जो आप वेबसाइट पे गए वहां पे उसका प्राइस जो था वो नाइन्टी नाइन था, आ, तो आप क्या बोलोगे उसे? आप उसे सौ नहीं बोलोगे, आप उसे नब्बे ही काउंट करोगे। भले ही उसकी कीमत एक रुपया कम है सौ से, फिर भी आप उसे नब्बे ही काउंट करोगे। ये एक साइकोलॉजिकल चीज़ होती है। आप में से अब बहुत सारे सोच रहे होंगे कि यार टाइटल में और थंबनेल में तो JNU लिखा है, JNU से रिलेटेड चीज़ें लिखी हैं, तो ये फिर ये, ये प्रोडक्ट का, ये प्राइस का, ये साइकोलॉजिकल चीज़ें, इनका क्या लेना देना JNU से? मैं समझाता हूँ। देखो अब क्या कर रहे हैं बहुत सारे जो मीडिया हाउसेज हैं, मीडिया हाउसेज हो, न्यूज़ न्यूज़ वाले मीडिया हाउसेज हो गए, और जो ये बहुत सारे जो अब एक नई प्रजाति आ रही है यूट्यूब, यूट्यूब पे आके अपना एक जो न्यूज़ चैनल चलाए बैठे हैं, जब ये हाल फिलहाल में टेन मिलियन सब्सक्राइबर उनके पूरे हुए हैं, आ, वो क्या कर रहे हैं, अब कैसे कैसे आपके माइंड के साथ खेलते हैं, इस चीज़ को मुझे समझाना था। आ, आपको पता है जैसे JNU में हुए प्रोटेस्ट के आ, प्रोटेस्ट हो रहा था जब, जिसमें single rent single seater room जो था जिसका किराया मंथली किराया जिसका बीस रुपए था, इस बीस रुपए पे गौर करना, जिसका मंथली किराया बीस रुपए था, बिजली पानी फ्री, ओके, वो बढ़ा के छह सौ रुपया कर दिया गया, और दस रुपये जिसका मंथली किराया था जिस रूम का, वो बढ़ा के तीन सौ रुपये कर दिया गया। और जो बी पी एल परिवार वालों के लिए है ये किराया जो है वो छह सौ का तीन सौ रुपये और तीन सौ का वो डेढ़ सौ रुपये, यानी पचास परसेंट उन्हें वो छूट दी गई बी पी एल वालों को। अब ये बात किसी ने नहीं बताई कि बी पी एल परिवार वालों को कितनी छूट वहां दी गई। फिलहाल अब मैं अपने पॉइंट पे आता हूं जो पहले मैंने आपसे जो स्टार्टिंग में जो प्रोडक्ट की बात की थी। अब यहाँ क्या कर रहा हूं मैं, देखो बीस रुपए बढ़ा के छह सौ रुपये अगर किराया कर दिया गया तो जाहिर सी बात है वो पाँच सौ अस्सी बढ़ाया। तो अब वो क्या कर रहे हैं मीडिया हाउसेज, पाँच सौ अस्सी का वो परसेंटेज निकाल रहे हैं, कितना परसेंटेज बढ़ गया, पाँच सौ अस्सी बटे बीस किया गुना सौ किया, तो इसको जो उन्होंने परसेंटेज निकाला, जाहिर सी बात है जो इसका अमाउंट आएगा वो बहुत ज्यादा बढ़ के आएगा। और अब मीडिया हाउसेज क्या कर रहे हैं, वो तीस गुना प्राइस बढ़ा दिया, वो तीस गुना को मतलब उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं, वो जोर दे रहे हैं। अब मैं नहीं कह रहा कि देखो ये इतना नहीं बढ़ा है या इतना परसेंटेज नहीं बढ़ा है, जाहिर सी बात है बढ़ा है, ठीक है, मैं मैं इसे डिनाई नहीं कर रहा हूं, लेकिन जो मीडिया हाउसेज है वो इसको रिप्रेजेंट कैसे कर रही है, वो गलत ढंग से रिप्रेजेंट कर रही है।
मैं आपको इसको अच्छे से समझाता हूँ। जैसे कंपनी आपके माइंड के साथ खेलती है, ऐसे ये मीडिया हाउसेज आपके साथ ये फैक्ट के साथ खेल रही है। आपको वो बढ़ी हुई कीमत में नहीं दिखाएगी कितनी कीमत बढ़ी है, वो आपको परसेंटेज पे वो गुना करके आपको दिखाएगी इतने गुना, ताकि आपको वो चीज़ ज़्यादा लगे। वैसे ही जैसे कि कंपनियां सौ रुपये की चीज़ को निन्यानवे करके बेचती है, भले ही एक रुपया कम है, तब भी आपको वो सौ रुपये नहीं लगेगा, आपको वो नब्बे ही लगेगा। ऐसे ही यहाँ पे आपको साइकोलॉजिकल तरीके से वो मीडिया हाउसेज आपके साथ खेलती है कि वो परसेंटेज में आपको ज़्यादा चीज़ दिखाएगी कि परसेंटेज इतना बढ़ गया है, सात सौ परसेंट आठ सौ परसेंट इतना बढ़ गया है, तीस गुना प्राइस बढ़ा दिया है। लेकिन एक्चुअल में आपको समझना है कि भाई बीस रुपये जो किराया था वो पाँच सौ अस्सी कर दिया, दस रुपये जो किराया था वो तीन सौ कर दिया, अब तो फिलहाल रिवाइज कर दिया वो दो सौ कर दिया और सौ कर दिया, ऐसे कर चीज़ें कर दी गई हैं। और जो बी पी एल परिवार वाले हैं उनके लिए तो वो आधा ही है। तो ये चीज़ कोई नहीं बता रहा यहाँ पे कि भी एक्चुअल में चीज़ क्या है। अब मुझे एक बात बताओ कि इसमें इतना प्राइस ज़्यादा हो गया, कोई इतना बड़ा गुनाह नहीं हुआ है कि इसके ऊपर प्रोटेस्ट चल रहे हैं बहुत जगह। अब फिलहाल देखो यार, मैं प्रोटेस्ट के ऊपर तो बनाने वाला भी नहीं था, मेरा मकसद कुछ और है यहाँ पे इस वीडियो के बनाने के पीछे, तो इसलिए मैंने ये चीज़ें अब कवर ही कर ली। मैं कहा अब जब बोल ही रहा हूँ तो अच्छे से ढंग के खुल के बोल देता हूँ। देखो इतना ज़्यादा प्राइस नहीं बढ़ा है कि कोई आ, कहे कि हमारा प्राइस इतना ज़्यादा बढ़ गया, हम सड़कों पे खड़े हो गए। और साथ ही जो बिजली पानी है उसका खर्च उनको देना पड़ेगा। अब जहां पर देखो यार, जब भी कोई होली, जब होली एक त्यौहार आता है तब बोलते हैं कि पानी वेस्टेज मत करो, पानी वेस्टेज मत करो, तब तो बड़े कैंपेन चलने लग जाते हैं इन एक्टिविस्ट के, जो भी कैंपेन चलाते हैं सोशल वर्कर के, पानी वेस्ट मत करो, पानी वेस्ट मत करो, फलाना ढिमकाना ये मत करो। अब जब सरकार जब बोल रही है भाई जब तुम पानी ज़्यादा यूज़ करो ही मत, तुम क्यों यूज़, अब यार क्या प्रोटेक्शन प्रोटेक्ट ना किया जाए पानी को, या बिजली तुम फालतू में क्यों फूंक रहे हो, या उस चीज़ को लेके अगर तुम बिजली ज़्यादा खर्च ही नहीं करोगे तो किराया ज़्यादा बढ़ेगा भी नहीं, पानी ज़्यादा वेस्टेज ही नहीं करोगे तो पानी का किराया बढ़ेगा ही नहीं। अब बहुत सारे जो अब मीडिया हाउसेज इनकी तरफदारी कर रहे हैं। देखो यार, मैं भी एक रूम, अपने रेंटेड रूम में रहता हूँ जहां मैं पढ़ता भी हूं और जॉब भी करता हूं और अपना किराया भी निकालता हूं, अपने घर वालों से एक रुपया भी नहीं लेता हूं। और जब भी ये चीज़ें कर रहा हूं, अगर तुम मेरे रूम के रेंट का किराए की बात करोगे तो तुम यार ये जो मीडिया हाउसेज अगर परसेंटेज निकालने बैठेंगे तो इतना सरी चकरा जाएगा यार। अब मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ।
मेरे पिताजी सड़क पर अब साइकिल पे सामान लोड करते हैं, सड़क पर चिल्ला चिल्ला के गली मोहल्लों में चिल्ला चिल्ला के सामान बेचते हैं। और वही किसी दिन दो सौ आया तो किसी दिन तीन सौ आया, इनकम कम की बात मैं कर रहा हूँ। किसी दिन दो सौ आया, किसी दिन तीन सौ आया, किसी दिन कुछ नहीं आया। जिस दिन नहीं गए, जिस दिन तबीयत ख़राब है उस दिन कुछ नहीं आया। तो अगर मैं नॉर्मली जोड़ूँ तो यहाँ लगभग तीन हज़ार रुपया अभी मेस में देता हूँ और पच्चीस सौ पिताजी रूम में देते हैं। मेरी बहन में भी लगभग तीन हज़ार खर्च है ही पढ़ाई में। फिर बाकी वो लोग खाते हैं, रहते हैं कैसे, और और भी तो ज़रूरतें हैं ज़िंदगी में, वो पता नहीं, मुझे सच में नहीं पता वो कैसे पूरा करता है, मुझे कैसे पैसे भेजते हैं, लेकिन भेज देते हैं।
हम्म।
हाँ,
मतलब आपको लग रहा है कि अगर ये फीस बढ़ गया, हॉस्टल फी, तो फिर।
तो मैं तो छोड़ ही दूंगा, मतलब मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, क्योंकि मुझे पता है कि घर में क्या कितने पैसे आ रहे हैं और पापा मुझे कितना दे सकते हैं। तीन हज़ार चार हज़ार तक कभी दे देते हैं, उससे ज़्यादा मैं मुझे मुझे खुद शर्म आएगा उनसे मांगने में।
आपने आपने इस वीडियो को, इस जो इस वीडियो में जो बैकग्राउंड में जो साउंड चल रहा है ना, इस मीडिया हाउस जो ये मीडिया हाउसेज है, इनकी जो साइकोलॉजिकल चीज़ें देखो, इनके पीछे बड़ा ही एक इमोशनल जो एक सॉन्ग चला रखा है, सॉन्ग नहीं एक म्यूजिक चल रहा है इसके पीछे कि आप देखोगे कि बड़ा ही मंद मंद जिससे आप भावुक हो जाए वो सॉन्ग चल रहा है। अब आपको क्या करना है, इस बार मैं छोटी सी क्लिप दिखाऊंगा पाँच से दस सेकंड की। अब आपको क्या करना है इसके अंदर, या फिर आपको पीछे जाके जो वीडियो अभी थोड़ी देर पहले चली थी पीछे जाके इसमें एक चीज़ देखनी है। ये जो लड़का जो इसमें बोल रहा है, अब आपको इसमें जो इसके राइट हैंड में जो ब्लैक फोन आपको दिख रहा है टच स्क्रीन का जो बड़ा सारा है, उसको गौर करना। दूसरी चीज जो इसका हेयर स्टाइल है, तीसरी जो इसने शर्ट जो पहन रखी है, चौथी जो इसकी हेल्थ है। अब मैं नहीं कह रहा हूँ यार हेल्थ नहीं होती, अब जैसे इस इस इंसान ने बोला कि जो इसके पिता जो है वो दो सौ रुपये महीना दिन के कमाते हैं, या वो कभी कमाते भी नहीं है, यानी इसका मैं एवरेज लूँ तो वो पाँच हज़ार रुपये महीना कमा रहे होंगे। तो पाँच हज़ार रुपये कमाने वाला एक इंसान कैसे इस इंसान को रुपए दे रहा है, कैसे ये फ़ोन का फ़ोन जो इसने ले रखा है, कैसे इसमें रिचार्ज करवाता है इंसान। आज की डेट में अगर मैं बात करूं तो जैसे कि जियो ले लो, एयरटेल, वोडाफोन, कोई भी कंपनी आप ले लो तो डेढ़ सौ तो मिनिमम ही है रिचार्ज के। तो ये इंसान डेढ़ सौ रुपये तो वहाँ लगाते ही लगाते हैं। अगर ये इतना गरीब है, इसके पास इतनी इनकम नहीं है, तो जाहिर सी बात है बी पी एल में है, तो ये इसके लिए तो किराया और भी ईजी हो जाएगा। फिर ये चीज़ें क्यों यार, अब आपको ये चीज़ें ध्यान से समझने की कोशिश करना, ये मीडिया हाउसेज आपको दिखा क्या रही है यार। देखो टच स्क्रीन का फ़ोन जो इसके हाथ में यार अप्रोक्सीमेट दस हज़ार रुपये तक का आता है। एक काम एक चीज़ बताओ यार, पाँच हज़ार रुपये महीना कमाने वाला एक इंसान कैसे इसको दस हज़ार रुपये का एक फ़ोन दिला देगा? कैसे इतने अच्छे कपड़े पहन रखे हैं, जो हेयर स्टाइल जो इस इंसान ने कर रखा है, ये सारी चीज़ें आपको क्या दिखा देखने को मिल रही है यहाँ पे। JNU जिसमें अफजल के नाम के नारे लगाए जाते हैं, देश विरोधी नारे लगाए जाते हैं, वहाँ पे देश विरोधी चीज़ें सिखाई जाती हैं उस JNU में। शायद ये बात उन लोगों को चुभ रही है कि उनका किराया बढ़ गया, जहां वो फ्री रहते आ रहे थे इतने साल से, अपने बाप की जागीर समझ के वो इतने साल से वहां अधेड़ उम्र के वो लोग जो पढ़ाई के अलावा, मतलब पढ़ाई नहीं करते थे, सिर्फ पढ़ाई करने के अलावा और बाकी काम करते थे। पढ़ाई को छोड़ दो, पढ़ाई तो उन्होंने करनी ही नहीं थी, और बाकी सब काम करने हैं। देश को कैसे तोड़ा जाए, देश के खिलाफ कैसे बोला जाए, कैसे अपनी आज़ादी की मांग ली जाए। यार मुझे तो ये समझ नहीं आता कि उनसे क्या छीन लिया गया। सौ दो सौ रुपये बढ़ा देते हैं, वो तीन सौ रुपये बढ़ा देते हैं, तो उनसे क्या उनकी आज़ादी छीन जाती है क्या यार? हुँ?
यार एक चीज़ बताओ, दस रुपये अगर आप बाहर जाते हो, अगर दस रुपये की चीज़ करते हो तो दस रुपये में तो आपको एक कप चाय तक ना मिले, या वो भी मिले सिर्फ, या तो एक कप चाय मिलेगा या वो भी नहीं मिलेगा। तो ये जो इंसान जो इतने भौंक रहे हैं यहाँ पे आके, इतना इतना बढ़ गया किराया, ये बाहर जाके तो इतना तो ये चाय के ऊपर, बिस्किट के ऊपर, सिगरेट के ऊपर, नशे के ऊपर तो ये फूंक देते हैं ये। अब एक यूट्यूब चैनल है, आ, नाम तो क्या लूँ उस इंसान उस यूट्यूब चैनल का, अभी फ़िलहाल फ़िलहाल में उसे टेन मिलियन सब्सक्राइबर जो उसने अभी कंप्लीट किए हैं, आ, वो ज़्यादातर न्यूज़ें ही देता रहता है, बड़े ही भड़काऊ तरीके से आती है वहाँ पे। तो वो क्या बोल रहा है, वो बड़े ही वो JNU से पढ़ा हुआ इंसान है जो इसकी न्यूज़ पढ़ रहा था वहाँ पे। तो वो कैसे तरफदारी करता है, कहता है कि ये देखिए पुलिस वाले कैसे धक्का दे रहे हैं इन चीज़ों को, इनके ऊपर लाठी चार्ज, मतलब लाठियों से इनको पीछे करने की कोशिश कर रहे हैं, वाटर कैनन चला रहे हैं। मैं अब आपको एक वीडियो दिखाता हूँ, देखो बड़े ध्यान से देखना कि चीज़ें क्या हो रही हैं। आपने इस वीडियो में देखा कि कैसे ये जो जो स्टूडेंट है वो बैरिकेड खींच रहे हैं पुलिसकर्मियों से, कैसे एक लड़की बैरिकेड पे खड़ी है और पुलिसकर्मी उस बैरिकेड को उठाने की कोशिश कर रहे हैं। वाटर कैनन जो चलाई जा रही है वो सड़क के बीच में चलाई जा रही है ताकि वो जो भीड़ है उसको अलग कर सकें। यार किसी को मारने के पर्पज से नहीं चलाई जा रही वहाँ पे, अगर मार भी रहे हो तो इतना कोई वो नहीं हो रहा कि वहाँ पे कहो कि हाँ हमारे खिलाफ ये चीज़ें हो रही है, तो और कैसे हटाएं उस भीड़ को यार? उनको पुलिसकर्मियों को तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा ना। शायद पुलिसकर्मियों को इन बड़े यूट्यूबर से बात करनी चाहिए थी कि इनको हाथ जोड़ के, जो ये बता रहे थे कि हाथ जोड़ के पैर पड़ के जो ये प्रोटेस्ट कर रहे थे, करना चाहिए था, इनसे रिक्वेस्ट करनी चाहिए थी कि प्लीज़ हट जाओ, हम आपके हाथ जोड़ते हैं, पैर पड़ते हैं, प्लीज़ पीछे हट जाओ। शायद ये पीछे हट जाए, लेकिन पुलिसकर्मी क्या करें यार, वो इन यूट्यूबर्स को नहीं जानते, वो तो शायद ऐसा ही काम करना जानते हैं। अब यार एक चीज़ बताओ, इंसान सामने से आपको धक्का देगा तो आप क्या पीछे हटोगे या आप भी अपने आप को बचाने की कोशिश करोगे? यही तो वो हो रही है। पुलिसकर्मी अपना काम कर रहे हैं भाई, वहाँ पे उनका काम आसान नहीं है। वो बैरिकेड को छीन रहे हैं, लड़कियां बीच में आ रही हैं, एक लड़का अपने उसके हाथ में शायद कॉपी थी, वो फेंक के मुंह पे मारता है पुलिसकर्मी के। दिल्ली पुलिस गो बैक जैसे वो नारे लगा रहे हैं, आज़ादी के वहाँ पे स्लोगन उठ रहे हैं फिर से। कमाल है, ये ये JNU है और यही वो मीडिया हाउसेस है। जब जब भारत की सेना को मोदी की सेना कह के पुकारा जाता है तो ये बौखला उठते हैं कि मोदी की सेना कैसे कह दी। और यही वो मीडिया हाउसेस है जो सी आर पी एफ को ये बोल रहा है कि अमित शाह की ये सी आर पी एफ है। यार ये दोगलापंथी क्यों चल रही है यार? और अब बात करें कि ये कितनी फीस बढ़ी है यार, पाँच सौ अस्सी रुपये या दो सौ नब्बे रुपये ही तो फीस बढ़ाई, अब तो वो और भी कम कर दी गई है। तो इसमें कोई बवाल करने वाली बात नहीं है। बस अगर जो पढ़ाई लिखाई करने वाले जो स्टूडेंट है, वो छात्र हैं, उनके पास तो फिलहाल मुझे नहीं लगता इतना टाइम है कि इन बकवास बातों में वो पढ़ें, वो अपनी पढ़ाई पर ध्यान देंगे। ये सिर्फ उनके लिए है जो नशे करते हैं, अधेड़ उम्र के वो इंसान जो बूढ़े हो चुके हैं, वहाँ पर किसी भी स्ट्रीम में एडमिशन लेके बैठे रहते हैं, बस उनके लिए वो बातें ये, ये चुभ रही हैं कि यार मैं बीस रुपए में हमारी बाप की जागीर थी और ये हमसे छीनी जा रही है, अब छः सौ रुपया देना पड़ेगा या इतने रुपए देना पड़ेगा, बिजली का भी रुपया देना पड़ेगा या पानी का भी रुपया देना पड़ेगा। और असल में दिक्कत पता है क्या इन अधेड़ उम्र लोगों की, ये पता है क्या नहीं कर पाएंगे। अब जो इनके अभी तक ये जो चीज़ें चल रही थी ना, अब एक वीडियो देखो, ये अधेड़ उम्र के लोग ये हरकतें, ये कैंपेन चलाते हैं JNU में, किस ऑफ लव ऐसे करके चीज़ें। अब इस वीडियो बनाने के पीछे ही भाई ये जो Swami Vivekananda जी के जो वहाँ पे जो प्रतिमा थी जिसका अभी तक उद्घाटन भी नहीं हुआ, जिस पे पत्थरबाजी की गई, जहाँ पे एफ you see के बी जे पी लिखा गया, भगवा जलेगा, ऐसे ऐसी चीज़ें वहाँ लिखी गई, गाली गलौच लिखी गई, तो इस चीज़ के ऊपर किसी ने कुछ नहीं बोला। ये मीडिया हाउस तब कहाँ गए थे? अब एक न्यूज़पेपर मैं पढ़ता हूँ, उस न्यूज़पेपर में जब ये प्रोटेस्ट की बात आई तो इतने बड़े जगह के अंदर ये फ्रंट पेज में, ताकि लोगों की नज़र में जाए और पता चले लोगों की प्रोटेस्ट चल रहा है, प्रोटेस्ट चल रहा है, दो सौ नब्बे रुपये बढ़ा दिए, पाँच सौ अस्सी रुपये बढ़ा दिए, लोगों को पता चलना चाहिए इतनी बड़ी रकम बढ़ गई है, लोग कहाँ जाएंगे, बेचारे बच्चे कहाँ जाएंगे, ये अधेड़ उम्र के बूढ़े लोग कहाँ जाएंगे, अब इनका आसरा छीना जा रहा है, तब ये चीज़ें देते हैं। लेकिन जब ये हरकत हुई Swami Vivekananda जी की प्रतिमा के ऊपर जो ईंट फेंके गए, ऐसे ऐसे स्लोगन लिखे गए, तब क्या होता है, ये एक इतना सा छोटे से कॉलम में लिख के दे देते ताकि किसी की नज़र भी वहां ना पड़े। ये चीज़ें जो कर रही है ना ये मीडिया हाउसेस, साफ पता चलती है यार। एक तरफ तुम क्यों वो चीज़ क्या हाईलाइट करने की जरूरत नहीं आ पड़ी थी वहां पे कि उस चीज़ को भी हाईलाइट किया जाए, किसने वो घटिया हरकत की, या जाहिर सी बात है ये जो आ, कर रहे थे प्रोटेस्ट, इन्हीं की तो हरकतें हैं वहां पे। अब ये एक और जो ये यूट्यूबर है, ये क्या कर रहे हैं, जो JNU से पढ़ा हुआ ये महान बुद्धिजीवी जो इंसान है, बड़े ही चालाकी से कहता है कि ये किसी और ने किया है, ये प्रोटेस्ट करने वालों ने नहीं किया, ये JNU की गौरवशाली परंपरा नहीं है, गौरवशाली परंपरा नहीं है। वाह यार, मतलब क्या तुम कर, कम से कम अगर न्यूज़ दे रहे हो तो ये थोड़ा ना है कि एक साइड ही झुके रहो, बीच में रह के बात करो ना यार, क्या चल रहा है। तुमने जब उनकी बात रखी तो यहाँ पे भी ये बात रखो ना कि जो ये चीजें की तो उन्हीं इन्हीं अधेड़ उम्र के लोगों ने तो, तो की है ये चीजें। मुझे ये समझ नहीं आता ये JNU वालों का दिमाग है कैसा। शायद मुझे लगता है मानसिक रूप से बीमार ये रोगी हैं, शायद जिनके घर वाले इनको पसंद नहीं करते और इनको पागल खाने में भर्ती कराने गए होंगे, और पागल वाल पागल खाने वालों ने कहा होगा कि माफ़ करिए, हम इतने महान पागलों को तो हम अपने पास ले नहीं सकते, आप एक काम करिए इनको JNU में भर्ती करा दीजिए। और तब से ये अधेड़ उम्र के लोग वहाँ पे पड़े हैं, फ्री फंड में वहाँ पे बिजली पानी सब कर रहे हैं, पढ़ाई के अलावा वो रात को मतलब नशा दारू सब चीज़ें करते हैं। अब मैं और क्या बताऊं, आप बस आपको गूगल पे जाना है और सर्च करना है कि JNU से रिलेटेड जो चीज़ें क्या है, आपको खुद पता चल जाएंगी यार वो चीज़ें कि एक चीज़ें क्या है। अब देखो मेरा काम था ये चीज़ें बताना, वो मैंने बता दी हैं। अब आप लोगों को सोचना है कि ये चीज़ें कर क्या रही हैं, मीडिया हाउसेस कर क्या रही हैं, कौन किसकी तरफ झुकाव दे रहा है, क्या चीज़ें आपसे छुपाई जा रही हैं।